सऊदी अरब का अराइवल रजिस्ट्रेशन करने के लिए आप आसानी से अपने मोबाइल से अराइवल रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। चाहे कोई आदमी पुराना है या नए है, उनको आने से पहले अराइवल रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य है। अगर अराइवल रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो आप अपने मोबाइल में गूगल को ओपन कर लेंगे और सर्च में जा कर के अबशिर लिखेंगे। अबशिर लिख करके दोस्तों आपको सर्च करना होगा। सेकेंड नंबर में आपको यहाँ पे दिखाई देगा अबशिर डॉट एस ए, इस वाले लिंक पे आपको करना है क्लिक। यहाँ पे दो ऑप्शन मिलेगा, एक इंडिविजुअल एक बिजनेस। इंडिविजुअल वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। अरबिक में ओपन होगा तो इंग्लिश लिखा होगा ऊपर, आप इंग्लिश वाले ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यूजर आईडी एंड पासवर्ड बोलेगा, आपको यूजर आईडी एंड पासवर्ड देने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा नीचे आएंगे तो अराइवल प्लेटफॉर्म लिखा होगा, इस वाले लिंक पे आपको कर देना है क्लिक। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस ओपन हो जाएगा। यहाँ पे बता रहा है 72 our before आपको ये रजिस्ट्रेशन कर लेना है एटलीस्ट। ओके, तो स्टार्ट रजिस्ट्रेशन का एक ऑप्शन नीचे दिखाई देगा, इस पर आपको करना है क्लिक। दोस्तों जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो अराइवल रजिस्ट्रेशन का जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर आप चले जाएंगे। आप अराइवल रजिस्ट्रेशन आपको यहाँ पे दिखाई देगा, vaccinated visitor, non vaccinated visitor, medical visitor, vaccinated resident, non vaccinated resident. Okay, तो मेरा एक दोस्त है वो वैक्सीनेटेड रेसिडेंट है, उनको मुझे करना है अराइवल रजिस्ट्रेशन। तो वैक्सीनेटेड रेसिडेंट वाले ऑप्शन पे मैं कर रहा हूँ क्लिक। ओके, उसके बाद दोस्तों आपके सामने ये वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा। कुछ टर्म एंड कंडीशन आपको यहाँ पे दिखाई देगा। यहाँ पे कुछ करने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा आप नीचे आएंगे तो आपको डिपार्चर काउंट्री यानी कि किस देश से आप सऊदी अरब आना चाहते हैं, तो यहाँ से अपना देश को सेलेक्ट करना होगा। मैं यहाँ से इंडिया से हूँ तो यहाँ पे इंडिया में खोज रहा हूँ। अगर नहीं मिलता है तो डायरेक्ट यहाँ पे टाइप करेंगे इंडिया। ओके, इंडिया टाइप करेंगे, आपके सामने इंडिया दिखाई देगा, इंडिया पर सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको अपना इकामा नंबर, जो भी लोग रेसिडेंट हैं उनका इकामा नंबर होगा, इकामा नंबर दे देंगे। नीचे जाकर डेट ऑफ बर्थ को सेलेक्ट करना होगा, तो यहाँ पे सबसे पहले ईयर को सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको मंथ सेलेक्ट करना होगा, किस मंथ में आपका जन्म हुआ है, ठीक है। उसके बाद डेट, तो डेट ऑफ बर्थ हो गया, इकामा नंबर हो गया। उसके बाद I am not robot पर करना है क्लिक। उसके बाद दोस्तों जैसे आप वेरीफाई वाले ऑप्शन पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने आपका पूरा डिटेल्स ओपन हो जाएगा, जैसे आपका इकामा नंबर, आपका डेट ऑफ बर्थ, आपका नाम, आपका passport number, nationalities and visa number. उसके बाद दोस्तों करना क्या है, थोड़ा सा नीचे आएंगे तो आपका फ़्लाइट नंबर देना है यहाँ पे। तो फ़्लाइट नंबर आपको कहाँ से मिलेगा, आपके फ़्लाइट का टिकट पर देखेंगे, जो फ़्लाइट आपका सऊदी अरब अराइव कर रहा है वही फ़्लाइट नंबर आपको यहाँ पे लिख देना है। आपके फ़्लाइट का टिकट पे आसानी से फ़्लाइट नंबर मिल जाएगा। फ़्लाइट नंबर देने के बाद आपको एयरलाइंस का नाम को सिलेक्ट करना होगा, किस एयरलाइंस से आप सऊदी अरब में पहुंच रहे हैं। तो मैं यहाँ से कुवैत एयरलाइंस से आ रहा हूँ, तो यहाँ पे मैं कुवैत एयरलाइंस सेलेक्ट करूँगा। ओके, तो कुवैत एयरलाइंस सेलेक्ट करने के बाद आपको अराइवल डेट यानी किस डेट में आप सऊदी अरब पहुंच रहे हैं वो डेट आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। तो यहाँ पे मैं तीस तारीख को पहुँच रहा हूँ, तीस कर दिया। उसके बाद अराइवल एयरपोर्ट आपको सेलेक्ट करना होगा, किस एयरपोर्ट पे आप पहुँचेंगे सऊदी अरब में। ओके, तो मैं यहाँ से जद्दा कर दूँगा। ओके, क्योंकि मैं जद्दा एयरपोर्ट पे आऊँगा। उसके बाद I am not robot पे वाले ऑप्शन पे करना है क्लिक। उसके नीचे आप देखेंगे तो एक इस पर क्लिक कर देना। इसका क्लिक करने का मकसद यही होता है कि जो आपने डिटेल्स फिल किया ये सारे डिटेल्स सही है। अगर गलत होगा तो आपके ऊपर लीगल एक्शन कभी भी लिया जा सकता है। तो फिल करते वक्त आप देख लीजिए, उसके बाद सबमिट कर दीजिए। दोस्तों जैसे सबमिट पे क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने ये वाला ऑप्शन ओपन हो जाएगा, जहां आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं रजिस्ट्रेशन नंबर। तो सबसे पहले अगर आप मोबाइल से रजिस्ट्रेशन कर रहे हैं तो इसको एक बार स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अगर स्क्रीनशॉट नहीं लीजिएगा, समटाइम्स क्या होगा कि अगर मोबाइल बंद हो जाए या कोई प्रॉब्लम हो जाए तो आपका रजिस्ट्रेशन नंबर भी जल्दी नहीं मिल पाएगा। अगर रजिस्ट्रेशन नंबर रहेगा तो आप आसानी से निकाल सकते हैं फिर। तो चलिए स्क्रीनशॉट ले लिया मैंने यहाँ से। उसके बाद आपको नीचे दिखाई देगा दोस्तों प्रिंट लिखा हुआ, तो प्रिंट वाले ऑप्शन पर दोस्तों जैसे क्लिक कीजिएगा तो यहाँ से डाउनलोड हो जाएगा। ओके, तो डाउनलोड कर लीजिए यहाँ से। तो जैसे डाउनलोड कर लीजिएगा ऑटोमेटिक यहाँ से ये आपका अराइवल रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो जाएगा। यही है अराइवल रजिस्ट्रेशन फॉर्म, या इसे अब muqeem बोलते हैं। तो इसको भी स्क्रीनशॉट हम सबसे पहले ले लेते हैं। उसके बाद जहाँ पर भेजना है तो शेयर कीजिए यहाँ से। शेयर करने के बाद सेंड ए कॉपी कर दीजिए। ओके, उसके बाद आपको जिसके पास भी भेजना है व्हाट्सएप पे आप आसानी से यहाँ से सेंड कर सकते हैं। तो मैं देखिए जिसके था उनके पास मैं यहाँ से सेंड कर दिया। उसके बाद प्रिंट आउट निकाल करके अपने फाइल में लगा लीजिए। तो बहुत ही आसान है, जिसे आप मोबाइल से ही ऑनलाइन कर सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना मत भूलना। Thank you so much for watching my video. Thank you so much sir.